मेरे युट्यूब चैनल पर आप सबको फिर्ट एक बास स्वागत है तो आज हम बनेंगे इस तरह का डिजेन कैसे बन सकते हैं एकदम सिंपल तरीका है एकदम आसान है देख लिजेगा एक दो बार देखेंगे आपको यादा जाएगा और आप यह डिजेन फटाफट कर सकते टो तो यह डिजेन बनाने से पहले क्या करना जो फिर्ट मेरा अभी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको रिकोर्ष्ट है के मेरे चैनल पर जानेगा और यहाँ पर यहाँ पर बाल पर क्लिक करना है इसे क्या होगा मेरा जितना भी वीडियो आप्लोड होता जाएगा वह आपको सबसे फास्ट देखने को मिलेगा तो चलिए फेंट सुरू करते हैं आज का पूजेक्ट इस तरह का डिजन कैसे और कितना सिंपल तरीका से हम बना सकते हैं तो इसको मैं पहले बंद करता हूं इसको बाड़ा शेंट करोंगा तो यहां पर इंचेश कर से यहां पर थीज दिया और यहां पर आधार डिवएड लिएट करने लेप्ट और रएट तो यहां पर जो भी है वी इ रहा रहाँ राता है कॉंट्रोल आरे दीके रूलार आ गया जिसके स्वाटकट है कॉंट्रोलार तो यहां से ड्रैक करके यहां पर 18 पर छोड़ना है मतलब इधर 18 इधर 18 36 हो गया अब इसको में बढ़ाना है किस तरह से बनते देखिए तो मेरे पास यहां पर है मेरे पर यहां पर कभी कॉगल से डाउनलाड कि वहां बैक गांड तो उसमें से बतला है बहुत तरह मेरे पास गूगल फीमें गूगल से बहुत कुछ मिल जागा वहां से आप कालेट कर लीजिएगा बहुत आचाचा चाहमीं देर और रहे चांट्रोल एक किया ही किया इसको टंसुम कर धियां इत्युस्ट करके देता हूं भस को ईख कर नहीं मैं इसको गो कर दिया को पिरूप ए पिर आपको क्या करना तर साथ प्रसेस का तो जल्दी हो जाएगा तो फिर इमेज में जाना है यहां पर देखे हुव एन सचुरेशन ही इसको फाट कर देखे हो एक पर पर बापस एक बापस से घर देज़े पर देजिए फिर फूल नकर कर देखे मेरे दिजाइन करने के तरीके से और मेरे हिसाब से यह बेक्गाउन में तैयर कर लिया आप अपनी हिसाब से और कुछ कलर दे सकते हो और कुछ कर सकते हो चले कर दिया अभी सिफ पकाने के बाद इस बेक्गाउंड को पकड़िए और कॉंट्रोल इसे दुनों को मार्च कर दि यह मेरे पास पांच फोंट्रेट फोर्टेर तो मैं इसी फोटो से टिजाइन दिखा रहा हूं आप फोटो से मतलब मत रहा हुए कि आप सिर्फ डिजाइन से मतलब रहे कि जैंड तो डिजैंड किस तरह से और कितना try fast हो सकता है उसका प्रोसेस देखिए फोट के उपर में मत ध्यान नींड किनगा फोट के पूटो मैं बार बार रिपीट कर सकता हूं मेरे पास इतना ही फूट है चलिए इसको Ctrl A क्या Ctrl C क्या Ctrl W क्या बंद कर दिया इससे पहले यह प्रसेस में बताया था Ctrl A, Ctrl C, Ctrl W का मतलब क्या इससे पहले में बताया था जो फ्रेंट्स इसका मतलब नहीं समझ में आ रहा है तो पिछले वाला वीडियो को देख लीजिएगा Ctrl T से ट्रांस्वां करो कि यह फ्रूस प्लेसमेंट किया फिर इसको लेयर मास्क करना है यहां पर यहां पर लेयर पर जाएए लेयर मास्क और यहां पर हाईडल फिर आपक से यह डायमेटर चुटा बड़ा कर सकते हो इसको मैं 100% से तुरह सा ऐसा कर दिया फिर इसके उपसिटी में करके लेका है 15% पर और यह साइड में तुरह ड्रैक कर देता है इसलिए मैं कर आओ यह बेकगाउन के साथ अच्छा खासा माल चुचेगा मास्किंग का फिर खसिय जाता है तो कोई बात ने तो आपको तो पता ही होगा चलिए यह हो गया फिर दूसरा फोटो प्लेस्मेंट करने के लिए यहां पर तोरह सा मैं क्रेटिविटी करूंगा यहां पर देखिए यहां पर ले ले रहे है नियुल यहां तो कॉंट्रोल फिट और इन से भी अप कर सकता हूं अब यहां पर प्लेना का उस्टेघ मैंने वीडियो में दिख्या था अब उसको देख सकता हूं क्लिक किया Commons फिर आं इसको रही ऐसा टूप ब्लेंट कर दिया अभी यहां पर रहुकर ले क्लिक किया ऐसा फिर मैं क्या करता हूँ यहां से प्रेंट टूल लेता हूँ और इसको मैं फिल कर देता हूँ फिल कर दिया अब इसको मैं राइट क्लिक करता हूँ लेयर के ऊपर और डूब्लिक लेयर बनाता हूँ फिर इसको कर देता हूँ फिर इसको मैं नीचे दे दिया इसको कॉंट्रो कर दूंगा और इसको मैं नीचे दे दूंगा इसके नीचे बस're को तुरहा निकल दो की बोर्ट कहँड़ा लासे बहार निकल दूंगा पिर ऑन उसके ओपर की Liz को ईबता बाद उसको करना तो फिर इसको इसके नीचे देना है मतलब एक के बाद एक नीचे जाएगा फिर Ctrl T किया Alt ये Ctrl प्रेस किया फिर इसको थोड़ा ऐसा कर दिया फिर इंटर मारा इसका कलार चेंज कर दूँगा Ctrl प्रेस करने के बाद इस लेयर के उपर क्लिक किजिए यह सिलेक्शन हो गया यहां पर जाने का है मेरेको जो यहां से मेरा जो कलार पसंद है मैं वह कलार देखिए इसको Alt बैक प्रेस मार दिया एक कलार चेंज है और एक प्रेस करने के बाद थ्रब्ली के लेयर बनाना है इसको ओके करना है यह इसके वले के नीचे देखिए फिर Ctrl टी किया Ctrl प्रेस करने कवाद थरा सा इसा कर देता हूं फिर इसको इंटर किया फिर Ctrl प्रेस किया इस थम्रेस पर क्लिक क्या यह सेलेक्ट हो गया फिर इसको मैं द लिए मैजिक बन टूल लीजिए यह सिंगल करा रहा है इसलिए सिंगल क्लिक में सेट हो जाएगे सेलेक्शन हो जाएगा फिर मेरे पास दूज़रा फोटो उसको में सेट करूंगा यह वाला फोटो को में सेट करता हूँ जिसको फोटो को लियाओ प्रसेश होई है कैसी यहां से कॉपी करने ह则 से करने लेकिन इसे लिए क्न्ट्र सी इस के अंदर टी खैसे होगा इससे पहले अब बतायता मैं इस के ओपेस्ट करने के लिए आपर एडिट पे जाई या पेस्ट इंडू इसका कट्रिप कॉंट्रोल भी यह इसके अंदर सेट हो जाए फिर कॉंट्रोल टी किया फिर इसको सीप्ट और ऑल्ल्ट कर साय आता से इसको तुरसा मैं कि प्लेस्मेंट से ही कर दूंगा ताकि मेरा फोटो कहीं कट ना जाए तुरसा घूमा देता हूं चलिए इंटर माल दिए हैं यहां पर सेट होगा है फिर और पोटो को सेट करणा है तो क्या करना अभी देखिए यह chased करना हो यह फिर दो हिली Gerुल को सेट करते हो नцы हरे कि हर एक स्टेप हर एक चीज़ अब ध्जान से सुनीं और देखिए और एक दूबर च्टिस कर दिछ represented क करना उतना अच्छा खुसान नहीं आता है तो इसका प्रोचिजोर वहीं तो इसकी प्रोचिजियर सिख्जिक्क है चली इसको मैं इंटर मट दिया अभी इसको पोट्ट को लेता हूं कि निकले यह तो मैं प्रोचिजियर से मैं यहां से कपी करना है वहां पर पेस्ट करना है एक बहुत अच्छा चीज है देख सुन लीजे काफी को पता नहीं होगा सायद मेरे हिसाब से तो एक बाद देख लीजिए इस को इस बिल्कुल इसके जैसे सेब में कैसे करना है Ctrl T से पापस करूंगा तो मैनली छोटा बड़ा होगा Shift Ctrl T प्रेस कीजे बिल्कुल से जगे Shift Ctrl T बिल्कुल से जगे तो दोनों को ऐसा एलाइमेंट करता हूँ इसको थोड़ा ऐसा टेरा कर देता हूँ इसको थोड़ा ऐसा घूमा देता हूँ अभी यह दोनों के पीछे में एक में लियार देता हूँ यहां पर एक नया ले लेता हूँ और यहां पर मार्के टूल लिया और यहां पर एक सेब ड्रॉ किया चलिए अभी इसी लियार पर मैं एक कलर देता हूँ लग आप वह हैं पर उसको सेट कर सकते हैं तो मिलेंको Chi इस से अच्छा तो यह वैतर लग रहा है कि इसको रख़क देता हैं चलिए फिर मिलेंको आना है ऑफिए लियर क्राव पर इसको तरह स्टोक ऑड्रॉप स्टूक देता हो मैं काला नहीं से चेंज करके हुइड कर दो यह आउट साइड मार करता हूं को तो को ते नहुंद है और यहां पर ग्रोबाल लाइट को अगलोबल रॉइ यूथ हम बंद करना है कि इस ल्यआर में बिल्कुल जयसा मैं इस ल्यार स्टायल से ल्यार स्टायल किया बिल्कुल वाइस में यूस्ट करूंगा ये भी बहुत अच्छा सठीक से इन तो इस लेट पर आने का इस पर राइट क्लिक करना है और यहां पर copy layer style क्लिक करना है यहां से यह layer style को copy गया इस layer पर आ रहा हूँ right click करता हूँ और यहां पर paste layer style बिल्कुल वही चीज़ी प्रेस्ट हो जाएगा तो friends मेरा यह चोटा चोटा ट्रीक्स अगर आपको आच्छा लागा हो बिल्कुल मेरे को comment कीजिएगा मेरे को भी यहां पर उपास ही 100% और flow भी 100% करता हूँ चलिया अभी इस layer पर हूँ तब यहां से थोड़ासा ऐसा randomly erase कर दिया फिर इस layer पर आ रहा हूँ इस corner पर थोड़ासा randomly erase कर दिता हूँ कि बस इतना ही करना थोड़ासा केटी वीटी हो गया एक चोटासा केटी देखने में अच्छा लग रहा है स्क्वाइर तो नहीं है अप्टर रॉल थोड़ासा अच्छा काता लग रहा है चलिए फीर मेने पास बचा हुआ और एक फोटो है यह फोटो इसको लेता हूँ है इस फोटो को भी मैं एक है है हुआ बहुती कंम समय के के जाएई पोटो बनाद हुँगा तेखे कित buds बंञेगा इसको में कंट्रल कॉन्ट्ल ड्डव किया इस लियर प्रता हूं इस्में पैस्ट करता हूं कंट्रыл भी से अच्छा यह यांदा चलांगा चांट्ट्र कर और यहां पर डूब्ली के लियर बनाई है इसको कर दियो इसको ब्लैकनेट करूंगा ब्लैकनेट कैसे कैसे होता है कितना तरह का होता है मैं इससे पहले में वीडियो में देखाया हूँ अब बाद देखिए बहुत काम का है वह ब्लैकनेट कितना तरह का होता है तो मेरा जो फ और ब्लेका चलि और कुछ निकर सेफ डी पेस करना है या तो यहां पर क्लिक करना है और कुछ परनी है फिर एमेंग में जाना है यहां पर गेरियन में करना है यहां तुल कम समोगा आपका एक रहे है जो फो फॉटल था यह अब कुछ नहीं इस कुछ ना आ चरहर है कुछ नहीं सेटिंग करने कुछ ताम जहम कुछ नहीं है इस पोटो को मैं थोड़ा सा चेंज करते हैं यहां पर आप जाई यह हाड लाइट देखिए इतना सा अगया है कि तो आपके पास कुछ और नया नया आइडिया हो तो भी बताएगा तो मैं उसको भी बनाने का कोसित करूगा तो आज के लिए इतना फिर मिलेंगे नया वीडियो के साथ नया कुछ ट्रिक्स के साथ थैंक्यू फ्रेंट्स